सभी बच्चों का स्वागत है हमारे चैनल Baan Education में। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं Sainik school entrance exam class six का इंग्लिश का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है Pronoun. और ये जो चैप्टर है हमारा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि Sainik School Entrance Exam में Pronoun से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा हमारे एंट्रेंस एग्जाम में आते हैं, इसलिए ये जो चैप्टर है हमारा वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और मैं आपको बताऊँ मैं आपको बता दूं कि अभी हम जो भी Pronoun पढ़ने जा रहे हैं हम पूरे डिटेल में पढ़ेंगे और इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन भी करेंगे। जैसे ही हमारा वीडियो ख़त्म होगा वैसे हम Pronoun से रिलेटेड क्वेश्चन भी करने वाले हैं और उस क्वेश्चन में हम कुछ ऐसे भी क्वेश्चन करेंगे जो हमारा Sainik School Entrance Exam में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सैनिक स्कूल का क्वेश्चन पेपर का फॉर्मेट है और इसी टाइप का क्वेश्चन हमारे एंट्रेंस एग्जाम में आते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो भी कोई क्वेश्चन हमारे पिछले वर्ष पूछा गया है Pronoun से रिलेटेड, वो सब क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूँ। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप वीडियो को लास्ट तक देखिए और आपने अभी तक हमारे चैनल Baan Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे सैनिक स्कूल से रिलेटेड जो भी सब्जेक्ट है सारे सब्जेक्ट का वीडियो मिल जाएगा। सारे सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल आपको हमारे चैनल पर उपलब्ध है। कोई भी बच्चा कहीं से भी हम, हम हमारे चैनल पे जो भी वीडियो रखा हुआ है वो उसको देख सकता है। तो चलिए अब हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Pronoun क्या होता है। तो Pronoun समझाने से पहले मैं आपको कुछ example देना चाहता हूँ। मान लीजिए एक लड़का है, एक राम, एक लड़का है, उसका नाम राम है। अब हमको राम के बारे में कुछ बोलना है, कुछ राम के बारे में हमको किसी को बताना है। तो देखिए Ram is a student, Ram जो है वो एक लड़का है, राम is intelligent और Ram father is a doctor. तो यहाँ पे है कि जो राम है वो स्टूडेंट है, वो बहुत ही ज़्यादा तेज है और उसके पापा जो हैं डॉक्टर हैं। तो यहाँ पे आप देखिएगा कि ये जो तीन सेंटेंस है यहाँ, यहाँ पे क्या हो रहा है, बार बार राम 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 रिपीट हो रहा है। अगर मान लीजिए हमको राम पे ट्वेंटी लाइन्स कुछ लिखना है, राम के बारे में हमको कोई बोल दे कि जो तुम राम के बारे में बीस लाइन लिखो, तो हम बीस बीस लाइन जो हम लिखेंगे उसमें राम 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 तो रिपीट होगा। तो इस तरह से क्या होता है, हमारा जो सेंटेंस होता है वो पढ़ने में अच्छा नहीं लगता है, पढ़ने में अच्छा नहीं लगता है। तो ये जो है राम के जगह हम क्या चीज़ का यूज करते हैं, हम Pronoun का यूज करते हैं। जैसे मैं देखिए राम is a student, तो राम के बारे में हमने क्या किया, एक, एक बार हमने लिख दिया राम और उसके बाद हम क्या ली लिख दिए he is intelligent, means Ram जो है वो इंटेलिजेंट है। बात राम का ही हो रहा है, लेकिन यहाँ पे हम राम के जगह क्या लगा दिए, हम यहाँ पे राम को हटा के हम ही लगा दिए। अब यहाँ पे देखिए Ram's father is a doctor, Ram के जो पिता हैं वो डॉक्टर हैं। तो यहाँ पे देखिए his father is a doctor, तो यहाँ पे क्या हुआ कि हम राम को हटा के क्या लिख दिए, हम यहाँ पे हिज लिख दिए। तो यहाँ पे दोनों सेंटेंस का, इस सेंटेंस का भी मतलब और इस सेंटेंस का मतलब सेम ही है, बस हो क्या रहा है, हम राम की जगह क्या लगा रहे हैं, हम ही और हिज लगा रहे हैं। और ये जो ही और हिज है इसी को हम Pronoun बोलते हैं। मीन्स Pronoun क्या हुआ, राम क्या है, सबसे पहले राम जो है हमारा वो नाउन है, राम जो है हमारा नाउन है। मैं आपको बताया हूँ कि किसी भी व्यक्ति के नाम को हम नाउन बोलते हैं और मैंने नाउन पढ़ा दिया है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिए। तो यहाँ पे ये राम क्या है, नाउन है, और यहाँ पे ये ही क्या है, ही जो है वो राम यानी कि नाउन के जगह यूज हो रहा है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, हम इसको Pronoun बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हम इसको Pronoun बोलते हैं, Pronoun. तो Pronoun का डिफिनीशन क्या हुआ, मैं अब आपको बता देता हूँ Pronoun का डिफिनीशन। तो देखिए, Pronoun is a word which is used in place of noun. Pronoun is a word which is used in place of noun, यानी कि ऐसा वर्ड जो नाउन के जगह यूज हो रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, हम उसको Pronoun बोलते हैं। जैसे मैं, मैं यहाँ पे आपको बताया कि ये राम क्या है, राम है वो हमारा नाउन है, यहाँ पे भी राम हमारा नाउन है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, राम इज इंटेलिजेंट, तो राम के जगह यहाँ पे हमने क्या पुट कर दिया, राम को हटा के हम ही लगा दिए, ही इज इंटेलिजेंट. तो यहाँ पे ये जो ही क्या है, ही जो है हमारा वो Pronoun है, और ये जो Pronoun है वो राम यानी कि नाउन के जगह यूज हो रहा है, तो इसी को तो हम बोलते हैं Pronoun. यानी कि नाउन को हम क्या करते हैं, नाउन को देखें, ये जो हमारा नाउन है इसको हम हटा देते हैं और इसके जगह हम क्या यूज करते हैं, हम इसको Pronoun यूज करते हैं। तो इसी को हम बोलते हैं Pronoun, यानी कि नाउन के जगह यूज होने वाले वर्ड को हम Pronoun बोलते हैं। अब हम देख लेते हैं types of Pronoun. तो किसी किसी बुक में आपको Pronoun के एट टाइप्स भी दिखेंगे, किसी किसी बुक में आपको नौ टाइप्स भी दिखेंगे और किसी किसी बुक में आपको दस भी मिलेंगे। तो यहाँ पे मैं जो हूँ वो आपको नाइन टाइप्स ऑफ Pronoun पढ़ाने जा रहा हूँ। तो देखिए, पहला टाइप्स हमारा Pronoun का क्या होता है, हमारा पहला होता है Personal Pronoun, दूसरा होता है हम-, हमारा Reflexive Pronoun, तीसरा होता है हमारा Emphatic Pr, चौथा होता है हमारा Possessive Pronoun, पांचवा होता है हमारा डेमोस्ट्रेटिव Pronoun, छठा होता है हमारा इंट्रोगेटिव Pronoun, सातवां होता है हमारा रिलेटिव Pronoun, आठवां होता है हमारा इंडिफिनिट Pronoun और नौवां होता है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun. और मैं आपको बता दूं कि ये जो, जो भी Pronoun के टाइप है वो मैं आपको पूरे डिटेल में पढ़ाने वाला हूँ, पूरे डिटेल में मैं पढ़ाऊँगा। मैं इस तरह से आपको पढ़ाऊँगा कि आपको जो भी आप बुक से तैयारी कर रहे हैं वो आपको वो बुक आपको छूना भी नहीं पड़ेगा। और मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन भी मैं आपको करवाने वाला हूँ। तो चलिए, अब ये जो भी हमारा Pronoun के टाइप है यानी कि काइंड, kind of Pronoun होते हैं, उन सबको अब हम एक एक करके पूरे डिटेल में पढ़ते हैं। तो अब हम सबसे पहले पढ़ लेते हैं कि Personal Pronoun क्या होता है। Personal Pronoun, अब यहाँ पे देखिए, Pronoun which are used in place of the, तो, तो अब हम सबसे पहले पढ़ लेते हैं कि Personal Pronoun क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए, मैं Personal Pronoun के डिफिनीशन से स्टार्ट करूंगा, फिर मैं आपको example बताऊंगा। अब यहाँ पे देखिए, Pronoun which are used in place of name of person और things are called personal pronoun. यानी कि Personal Pronoun जो है वो किसी भी पर्सन के जगह यूज होता है और किसी भी थिंग्स के जगह यूज होता है। देखिए Personal Pronoun जो है हमारा वो पर्सन से बना हुआ है, इसलिए ये जो हमारा Pronoun है वो किसी भी पर्सन के जगह यूज होता है। अब मैं आपको Personal Pronoun का example बता देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए I, we, you, he, she, it and they, ये जो भी हमारा वर्ड है ये हमारा क्या है, ये हमारा सब, ये सारे वर्ड जो है हमारा I, we, you, he, she, it और दे, ये जो हमारे वर्ड है ये हमारा कौन सा वर्ड है, ये हमारा Personal Pronoun है। अगर आपको किसी भी सेंटेंस में आपको ये वर्ड दिखेगा it means ये जो हमारा वर्ड है वो Personal Pronoun है। अब चलिए अब मैं आपको आगे example बता देता हूँ। अब मैं आपको बताया था कि जो example मैं आपको शुरू में बताया था उसी से मैं आपको example फिर से बता देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए Ram is a student, Ram is intelligent, Ram's father is a doctor. अब यहाँ पे देखिए राम क्या है, राम जो है हमारा वो क्या है, राम जो है हमारा वो पर्सन है, पर्सन जो है हमारा, राम जो है हमारा वो पर्सन है। अब यहाँ पे ही क्या है, ही जो है हमारा वो Personal Pronoun है। ही जो है हमारा वो क्या है, ये हमारा Personal Pronoun है। मीन्स ये जो हमारा Personal Pronoun है वो राम यानी कि पर्सन के जगह यूज होता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, हम इसको Personal Pronoun बोलते हैं। अब मैं आपको पर्सन कितने प्रकार के होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। मीन्स हमारा जो Personal Pronoun होता है वो तीन प्रकार का होता है। पहला होता है हमारा First Person, दूसरा होता है हमारा Second Person और तीसरा होता है हमारा third Person. और मैं आपको बता दूँ कि ये जो पर्सन है इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन मैं आपको अभी इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आने वाले हैं, इसलिए मैं आपको ये पढ़ा दे रहा हूँ। अब देखिए First Person क्या होता है। First Person, First Person यानी कि जो व्यक्ति बोल रहा है, जो व्यक्ति बोलने का काम करता है, हम उसको First Person बोलते हैं। और First Person में हमारा क्या आता है, First Person में हमारा आता है मैं, we, me, us, my, our, mine, ours. और यहाँ पे देखिए आई का मतलब मैं होता है, वी का मतलब हम लोग होता है, मी मुझको, अस हम लोग, माई मेरा। तो ये सब क्या है, ये है जो है, है हमारा वो First Person है। अब चलिए मैं आपको Second Person बता देता हूँ। Second person representing a person और थिंग स्पोकन, यानी कि जो सुनने वाला होता है हम उसको Second Person बोलते हैं। और Second Person में सिर्फ हमारा यू आता है। अब हम, अब मैं आपको बता देता हूँ कि third Person क्या होता है। तो देखिए third Person यानी कि जिसके बारे में बोला जाता है हम उसको third Person बोलते हैं। और third Person में हमारा कोई भी व्यक्ति आ गया, मान लीजिए अगर मैं आपको, मैं आपको आपके कोई दोस्त के बारे में बता रहा हूँ तो वो हमारा क्या हुआ, वो हमारा third Person हो गया। अब यहाँ पे मैं आपको example की मदद से बता देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक बॉस है, वो कुछ अपने क्लाइंट को कुछ समझा रहे हैं। तो ये जो क्लाइंट है वो हमारा कौन सा पर्सन हो जाएगा, ये जो आप क्लाइंट देख रहे हैं, सॉरी ये जो बॉस है हमारा वो कौन सा पर्सन हो जाएगा, बॉस जो है हमारा वो First Person हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो है बोलने का काम कर रहा है, और ये जो क्लाइंट तीन बैठे हुए हैं वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा Second Person हो जाएगा।
यानी कि ये है हमारा, ये हमारा Second Person हो जाएगा। और मान लीजिए ये जो बॉस है वो भीमराव अंबेडकर के बारे में पढ़ा रहा है, तो यहाँ पे भीमराव अंबेडकर क्या होगा, भीमराव अंबेडकर जो होंगे वो हमारा थर्ड पर्सन होगा। तो मीन्स बोलने वाला हमारा क्या होता है, First Person, सुनने वाला हमारा Second Person, और जिसके बारे में बोला जाता है हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको थर्ड पर्सन बोलते हैं। अब मैं आपको First Person, Second Person और थर्ड पर्सन का चार्ट बता देता हूं कि किस तरह से आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। ये जो हमारा चार्ट है ये हमारा क्या है, ये हमारा Personal Pronoun का चार्ट है। और ये First Person देखिए आई और बी जो है हमारा वो First Person हो गया, और यू जो होता है वो हमारा सिर्फ Second Person होता है, और ही she it ये हमारा थर्ड पर्सन होता है। तो ये आई और बी हमारा First Person, you हमारा Second Person, और ये जो है हमारा ही सी it दे ये हमारा थर्ड पर्सन। और मैं आपको बता दूं कि ये थोड़ा सा नॉमिनेटिव केस और ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं कि कभी भी हम कोई भी कोई भी सेंटेंस में हमारा जो सब्जेक्ट रहता है वो हमारा नॉमिनेटिव केस में ही रहेगा। और वहीं पे देखिए ऑब्जेक्टिव केस जो है, है हमारा वो किसी भी सेंटेंस में क्या रहता है, वो एक तरह से ऑब्जेक्ट का काम करता है। और ये जो केस है, ये जो आप सी ए एस सी देख रहे हैं, ये एक अलग चैप्टर है, ये एक अलग चैप्टर है। मैं आपको इसलिए थोड़ा सा आपको बता देता हूँ क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे तो आपको आसानी से बन सके, इसलिए मैं आपको ये बता दिया। अब चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम आगे Pronoun के types के बारे में पढ़ते हैं। हम Reflexive Pronoun के बारे में पढ़ लेते हैं। अब हम जान लेते हैं कि Reflexive Pronoun क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए, the pronoun myself, ourselves, yourself, ourselves, himself, herself, itself and themselves are called reflexive pronoun. ये यानी कि अगर कोई भी हमारा Pronoun में, अगर कोई भी हम हमारा Pronoun है उसमें हमारा सेल्फ लगा हुआ है, देखिए या तो हमारा सेल्फ लगा हुआ है या selves S E L V E S लगा हुआ है, तो ये जो हमारा Pronoun होता है वो हमारा Reflexive Pronoun होता है। Reflexive Pronoun का मतलब होता है अपने आप, मीन्स अपने आप को। अब मैं आपको बता देता हूँ कि Reflexive Pronoun का डिफिनीशन क्या होता है। अब यहाँ पे देखिए, pronoun when the action done by subject turn back upon the subject, यानी कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो कोई एक्शन कर रहा है और उस एक्शन का इफेक्ट है वो सब्जेक्ट पे ही पड़ेगा, तो वो हमारा क्या होगा, वो हमारा Reflexive Pronoun होगा। अब यहाँ पे मैं आपको एक इमेज की मदद से बता देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये एक आदमी है, ये आदमी है वो डाल काट रहा है, मीन्स ये क्या कर रहा है, ये डाल काट रहा है, तो ये क्या कर रहा है, ये अपने आप को बर्बाद करने के लिए न डाल काट रहा है। जब ये गिरेगा तो इसी को चोट लगेगा, मीन्स ये जो है वो एक्शन ले रहा है, यानी कि ये डाल काटने का काम कर रहा है, और ये डाल काटने का काम कर रहा है मीन्स ये उल्टा काम कर रहा है, और जब कोई उल्टा काम करता है तो उसको जो रिजल्ट मिलता है वो भी उसको उल्टा मिलता है। तो यही चीज़ हमारा क्या कहता है, personal pronoun, sorry reflexive pronoun जो है हमारा, ये इसी चीज़ को बताता है। यानी कि अगर कोई सब्जेक्ट है वो एक्शन कर रहा है तो उसका जो इफेक्ट है वो सब्जेक्ट पे ही पड़ता है। अगर वो अच्छा एक्शन किया तो उसको अच्छा इफेक्ट पड़ेगा, अगर वो गलत एक्शन में कोई वर्क कर रहा है तो उसको गलत इफेक्ट पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए मैं आपको एग्जाम्पल के मदद से बता देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए मैं तीन एग्जाम्पल ले रहा हूँ। अब यहाँ पे ये आपको थोड़ा सा गौर करने वाला बात है। अब I hurt my self means मैं अपने आप को हर्ट कर दिया। ये हर्ट करने का काम किस पे हो रहा है, ये हर्ट अपने आप को कर रहा है। मीन्स ये जो हर्ट करने वाला काम हो रहा है वो रिपीट होके सब्जेक्ट पे ही आ जा रहा है। तो ये हमारा क्या हुआ, ये जो है हमारा वो Reflexive Pronoun हो गया। अब यहाँ पे देखिए we can help our self means हम लोग अपने आप को हेल्प कर सकते हैं। तो ये क्या हुआ, ये जो हेल्प वाला हेल्प करने का काम हो रहा है वो सब्जेक्ट पे आ रहा है। अब यहाँ पे देखिए she ruined herself means उसने अपने आप को बर्बाद कर लिया। मीन्स बर्बाद करने का काम जो है, ये जो बर्बाद करने वाला काम हो रहा है वो रिपीट होकर कहाँ पे आ जा रहा है, ये जो है हमारा वो सब्जेक्ट पे ही आ जा रहा है। तो ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा Reflexive Pronoun होता है। और यहाँ पे देखिए ये जो मैं Reflexive Pronoun का चार्ट बना के रख दिया हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपके पास अगर कॉपी है तो ये जो भी टेबल है आप इसको जल्दी से लिख लीजिएगा कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट और उसके Reflexive Pronoun मैं यहाँ पे लिखा हूँ और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आते हैं। अब देखिए सबसे पहले है हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट यानी कि एक सब्जेक्ट। अब आई का क्या होता है my self, you का your self, ही का हिम सेल्फ, सी का हर सेल्फ और इट का हमारा होता है it self. अब देखिए ये जो है हमारा प्लूरल में आ गया। बी का होता है our self, you का हमारा होता है your self और दे का हमारा होता है देम सेल्फ। अब मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अब आई का क्या होता है, आई का होता है my self. यहाँ पे देखिए आई और my self. अब यहाँ पे देखिए वी का क्या होता है our self. तो बी जब भी लगेगा तो वहां पे क्या लगेगा, वी का our self. यहाँ पे आप देख रहे हैं बी का क्या है our self है। और फिर है हमारा she ruined her self यानी कि उसने अपने आप को ही बर्बाद कर दी। तो सी का देखिए, सी का क्या है हर सेल्फ। तो ये जो चार्ट है ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से याद होना चाहिए। अब हम Possessive Pronoun पढ़ लेते हैं और ये Possessive Pronoun जो है हमारा वो पोजेशन वर्ड से बना हुआ है। और पोजेशन का मतलब क्या होता है, पोजेशन का मतलब होता है अधिकार। यानी कि अगर किसी भी सामग्री पे, किसी भी थिंग्स पे अगर आप अधिकार दिखा रहे हैं तो वो हमारा क्या होता है, वो हमारा पोजेशन, Possessive Pronoun होता है। तो चलिए, the pronoun use to show possession is called possessive pronoun. यानी कि किसी भी चीज़ पर अधिकार दिखाने के लिए जो प्रोनाउन का हम यूज करते हैं हम उसको Possessive Pronoun बोलते हैं। और ये, ये जो है हमारा Possessive Pronoun का एग्जाम्पल है mine, our, our self, his, her self and their. Mine का मतलब क्या हुआ, माइन का मतलब होता है मेरा, आवर्स मतलब कि हमारा, योर्स मतलब तुम्हारा। मैं आपको Possessive Pronoun का एग्जाम्पल बता देता हूँ। अब मान लीजिए ये जो पहला वाला बुक है ये आपका है, ये जो बुक है वो आपका है। तो आप क्या बुझ, तो आप क्या बोलिएगा, आप बोलिएगा this book is mine, मतलब कि ये जो बुक है वो मेरा है, यानी कि ये जो बुक है वो आपका है। यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, आप एक तरह से अपना अधिकार दिखा रहे हैं, या, यानी कि आप अपना पोजीशन दिखा रहे हैं। मीन्स अगर ये बुक आपका है तो अधिकार भी तो आपका होगा। तो ये जो हमारा माइन है ये हमारा क्या होता है, ये हमारा पोजेसिव Pronoun हो गया, पोजेसिव Pronoun. अब यहाँ पे देखिए, मान लीजिए ये जो बुक है वो आपके कोई फ्रेंड का है, तो आप, आप उसको क्या बोलिएगा, that book is your, ये जो बुक है वो तुम्हारा है। मीन्स ये जो किताब है इस किताब पे उसका हक है। तो ये जो है हमारा योर्स, your, yours हमारा क्या होता है, ये जो है हमारा वो पोजेसिव Pronoun होता है। अब देखिए these are our, अगर मान लीजिए कुछ सामग्री है तो और वो सामग्री आप लोगों का है, तो आप क्या बोलिएगा, these are ours, means ये जो सामग्री है वो हम लोगों का है। तो ये जो आवर्स है ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा पोजेसिव Pronoun हो गया। अब मैं आपको पोजेसिव Pronoun का चार्ट बता देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए आई जो है, आई का पोजेसिव Pronoun क्या होता है, आई का पोजेसिव Pronoun हमारा माइन होता है। जैसे मैं यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल भी बताया था, यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल बताया, this book is mine, means ये बुक आपका है, मीन्स तो ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा आई जो है वो पोजेसिव Pronoun हो गया। अब यहाँ पे देखिए बी का, बी का क्या होता है, बी का पोजेसिव Pronoun हमारा आवर्स होता है, यू का योर्स होता है, ही का हीज होता है, सी का हमारा हर्स होता है और दे का देयर्स होता है। और ये आपको याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन हमारा इससे रिलेटेड हमेशा पूछा जाता है। तो देखिए Pronoun पढ़ लेते हैं। अब हम देख लेते हैं कि एम्फेटिक Pronoun होता क्या है। तो देखिए myself, our self, your self, your self, her self, himself, itself and themself are called emphatic pronoun. Means ये, ये जो आप वर्ड देख रहे हैं, आपको ये वर्ड कहीं भी दिखेगा, मीन्स ये जो हमारा Pronoun है वो क्या होगा, ये Pronoun हमारा एम्फेटिक Pronoun होगा। और यहाँ पे देखिए ये जो Pronoun है वो आप पोजेसिव Pronoun में भी देखे होंगे, लेकिन यहाँ पे इसका जो डिफिनीशन है, ये वर्ड का डिफिनीशन अलग हो जा हो जाता है। यहाँ पे इसका ये जो आप, आप my self, our self देख रहे हैं, जब एम्फेटिक Pronoun का मतलब होता है मीन्स अगर किसी भी चीज़ पे हम जोर डाल, डाल रहे हैं तो वो हमारा क्या होगा, वो एम्फेटिक Pronoun होगा। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे एम्फेटिक Pronoun किस चीज़ के लिए यूज होता है। एम्फेटिक Pronoun जो है हमारा वो स्वयं, खुद और आप ही के लिए यूज होता है। अब मैं आपको एग्जाम्पल बताऊंगा जिससे ये जो एम्फेटिक Pronoun है वो आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए मैं आपको कुछ डिफिनीशन बता रहा हूँ, सॉरी मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताऊंगा और ये जो चीज़ है वो आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए I killed the tiger myself, ये यानी कि मैं आपको क्या बोला, एम्फेटिक Pronoun जो होता है वो स्वयं यानी कि अपने आप पे जोर देने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे पहला वर्ड को समझिए, ये जो पहला सेंटेंस है आप इसको समझिए, I killed the tiger myself means इस टाइगर को मैं अपने आप मारा हूँ, मीन्स ये जो टाइगर है इस टाइगर को मैं स्वयं मारा हूँ। वहीं पे देखिए दूसरा एग्जाम्पल क्या है, ही हिमसेल्फ कम हेयर्स, यानी कि वो जो है वो अपने आप यानी कि स्वयं यहाँ आई है। तो अब हम डेमोस्ट्रेटिव Pronoun के बारे में पढ़ लेते हैं। अब हम देख लेते हैं कि ये डेमोस्ट्रेटिव Pronoun होता क्या है। तो देखिए, the pronoun used to point out the object और object it refers is called demonstrative pronoun. Means demonstrative pronoun क्या होता है? मीन्स ये जो Pronoun है वो किसी भी ऑब्जेक्ट को पॉइंट आउट करने के लिए यूज किया जाता है। जैसे मैं मान लीजिए आप लोग कभी स्कूल जाते होंगे, स्कूल बस से स्कूल जाते होंगे, फिर आपको आपके दोस्त का घर दिखता होगा, तो जो दोस्त आपके साथ बैठा होगा बस में, आप उसको क्या बोलते हैं, आप उसको बोलते हैं कि वो देखो वो मेरा दोस्त का घर है। तो आप वहां पे क्या कर रहे हैं, आपका जो दोस्त का घर है आप उसको क्या कर रहे हैं, आप उसको पॉइंट आउट कर रहे हैं, मीन्स आप उसको बता रहे हैं। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, हम इसको डेमोस्ट्रेटिव Pronoun बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए डेमोस्ट्रेटिव Pronoun हमारा क्या क्या होता है, तो दिस, that, these, those. और मैं आपको बता दूं कि दिस का मतलब क्या होता है, दिस का मतलब होता है यह, और डैट का मतलब होता है वह। यानी कि दिस जो है हमारा वो कोई भी चीज नजदीक में है उसके लिए यूज होता है, और डैट जो है हमारा वो कोई भी चीज अगर दूर है उसके लिए यूज होता है। अब मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ एग्जाम्पल की मदद से। अब अगर मान लीजिए ये पहला फिगर में क्या है, ये जो पहला फिगर देख रहे हैं आप, ये एक लड़का का फिगर है और ये जो लड़का है वो आपके नजदीक है, तो आप इसको क्या बोलिएगा, आप इसको बोलिएगा दिस इज ए बॉय, यानी कि यह एक लड़का है और ये आपके क्या हो रहा है, ये जो लड़का है वो आपके पास ही है, नजदीक है। अब अगर मान लीजिए कुछ बॉल है तो आप उस बॉल को क्या बोलिएगा, दीज आर बॉल, ये यानी कि दिस जो है, है हमारा वो सिंगुलर ऑब्जेक्ट के लिए, सब्जेक्ट के लिए यूज होता है, और दिस जो है वो हमारा प्लूरल ऑब्जेक्ट के लिए यूज हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए चार बॉल है, तो चार बॉल जो है हमारा वो चार बॉल्स हो जाता है, यानी कि ये प्लूरल वर्ड है। तो यहाँ पे देखिए दीज आर बॉल्स, यानी कि दीज जो है हम है हमारा वो दिस का क्या है, प्लूरल फॉर्म है। अब मान लीजिए कोई लड़की है वो दूर है, तो आप उसको क्या बोलिएगा, दैट इज अ गर्ल, यानी कि वह लड़की है, यानी कि आप ये जो लड़की है वो आपके पास नहीं है, वो थोड़ा दूर पे है, तो दूर के लिए हम क्या यूज करते हैं, हम डैट का यूज करते हैं। और ये जो डैट का, डैट जो है हमारा वो सिंगल थिंग्स के लिए यूज होता है, और वहीं पे डैट का जो हमारा प्लूरल फॉर्म होता है वो हो, वो होता है हमारा दोज, दोज आर डॉल्स, यानी कि ये जो है हमारा यह दूर में कुछ खिलौना रखा हुआ है, तो आप उसको क्या बोलिएगा, आप उसको बोलिएगा दोज आर डॉल्स. तो यहाँ पे देखिए दीज जो है हमारा, यहाँ पे सबसे पहले देखिए दीज जो है हमारा वो दिस का क्या है, प्लूरल फॉर्म है, और ये दोज है हमारा वो डैट का प्लूरल फॉर्म है। अब मैं आपको इसका चार्ट बता देता हूँ। अब यहाँ पे आप ये चार्ट को समझने का कोशिश कीजिएगा, ये चार्ट को समझने का कोशिश कीजिएगा। ये जो चार्ट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चार्ट है। अब देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट है हमारा वो नियर में है और वो सिंगुलर ऑब्जेक्ट है, तो हम उसके लिए क्या यूज करते हैं, हम उसके लिए This use करते हैं। और वहीं पे अगर कोई ऑब्जेक्ट है हमारा वो बहुत दूर है लेकिन वो एक ही ऑब्जेक्ट है तो हम उसके लिए क्या यूज करते हैं, हम उसके लिए डैट यूज करते हैं। और कोई ऑब्जेक्ट है वो हमारा क्या है, वो हमारे पास में ही है लेकिन वो बहुत सारा है यानी कि प्लूरल नंबर में है, तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, उसके लिए हम दीज यूज करते हैं। और कुछ ऑब्जेक्ट है वो बहुत सारा ऑब्जेक्ट है ये यानी कि प्लूरल नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट है और वो दूर में है तो हम उसके लिए क्या यूज करते हैं, हम उसके लिए दोज यूज करते हैं। तो ये चीज आपको याद रखना है कि दी ये नियर के लिए हमारा दिस और दीज यूज करते हैं। दिस हमारा सिंगुलर ऑब्जेक्ट के लिए किया जाता है और दीज जो है हमारा वो प्लूरल ऑब्जेक्ट के लिए किया जाता है। ये चीज आपको याद रखना है, ये चीज आपको याद रखना है। और अगर कोई ऑब्जेक्ट बहुत दूर है तो उसके, अगर वो ऑब्जेक्ट बहुत दूर है और सिंगुलर में है तो हम उसके लिए डैट यूज करते हैं, अगर प्लूरल में है तो हम उसके लिए दोज यूज करते हैं। तो अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन करवा देता हूँ। यहाँ पे Pronoun का हमारा पार्ट वन कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन करवा देता हूँ और फिर जो भी हमारा Pronoun के types बचे हैं वो मैं आपको अगले वीडियो में करवाऊंगा।
यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन है Ramesh met dash on the way, यानी कि ये आपको बीच में एक गैप दिख रहा होगा, तो हमको क्या करना है, ये जो ब्लैंक्स है उसको फिल करना है। तो Ramesh met dash on the way, तो ये चारों ऑप्शन में से हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा ये हमको ढूंढना है इसमें से। अब देखिए Ramesh met dash on the way, तो ही, ही हमारा कभी भी सब्जेक्ट का यूज होता है, तो ही जो है हमारा वो कभी भी एक तरह से ऑब्जेक्ट के फॉर्म में यूज नहीं होता है। हीज भी हमारा कभी भी ऑब्जेक्ट के रूप में यूज नहीं होता है, सी भी हमारा नहीं होता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर कौन हो जाएगा, बी जो है हमारा वो आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे हीज क्या होता है, हीज जो है हमारा वो एक तरह से क्या होता है, वो पोजीशन टाइप का शो करने के लिए होता है। अब चलिए अब हम अगला क्वेश्चन आपको बता देते हैं, dash daily goes to temple. अब यहाँ पे देखिए dash daily goes to temple, यानी कि हमको ये जो ब्लैंक है इसको हमको क्या करना है, हमको इसको फॉ क्या करना है, हमको इसको फिलअप करना है। और मैं आपको यहाँ पे बताया था कि देखिए यहाँ पे मैं आपको बताया था कि ये जो नॉमिनेटिव केस होते हैं, ये नॉमिनेटिव केस हमेशा क्या होते हैं, ये इसी नॉमिनेटिव केस जो होते हैं वो हमारा सब्जेक्ट का फॉर्म में यूज होते हैं। यहाँ पे देखिए पहला वर्ड क्या था, रमेश। तो रमेश हमारा क्या होता है, रमेश जो है हमारा वो थर्ड पर्सन में आता है। तो ये जो रमेश है वो हम वो हमारा नॉमिनेटिव केस होता है। तो नॉमिनेटिव केस जो है हमारा वो क्या होता है, वो हमेशा हमारा सब्जेक्ट के रूप में यूज होता है। अब यहाँ पे देखिए इसमें से हमको बताना है कि कौन सा वर्ड है वो हमारा यूज होगा। अब हमको ढूंढना है एक तरह से नॉमिनेटिव केस, तो हर जो है हमारा वो नॉमिनेटिव केस है नहीं, हर्ष भी नहीं है, हर सेल्फ भी नहीं है, सी जो है हमारा वो नॉमिनेटिव केस है। अब चलिए तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। My brother are not at home, perhaps dash have gone to the temple. Means My brother are not at the home, perhaps dash have gone to the temple. Means इसके जो भाई हैं वो घर पे नहीं हैं, वो टेम्पल गए होंगे। तो यहाँ पे हमको ये फील करना है, ये भाई के लिए माय ब्रदर्स। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये ब्रदर्स क्या है, ब्रदर्स जो है हमारा वो क्या है, वो हमारा प्लूरल फॉर्म है। तो इसके लिए कौन सा वर्ड यूज होगा, इसके लिए यूज होगा perhaps they have gone to the temple. तो क्या यूज होगा, दे हमारा यूज होगा। अब देखिए चौथा क्वेश्चन है हमारा डैश आर आवर प्रॉब्लम्स। अब यहाँ पे देखिए हमको बताना है कि ये जो फील, ये जो ब्लैंक है इसको हमको फिल करना है। तो हम, हमको बताना है कि डैट आर आवर प्रॉब्लम्स. तो हमें नीचे में से क्या करना है, हमको भरना है ये चारों ऑप्शन में से। अब यहाँ पे देखिए दिस जो है हमारा वो किसके लिए यूज होता है, दिस जो है, है हमारा वो सिंगुलर ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है। दिस दो है हमारा वो these plural object के लिए, और डैट सिंगुलर और देम तो हमारा यहाँ पे आएगा ही नहीं। अब यहाँ पे देखिए प्रॉब्लम्स क्या है, प्रॉब्लम्स जो है हमारा वो क्या हो गया, प्रॉब्लम्स जो है हमारा वो प्लूरल हो गया। तो इसके साथ कौन सा सब्जेक्ट लगेगा, कौन सा वर्ड लगेगा, तो ये जो है हमारा बी, यानी कि these are our problems. तो दीज जो है हमारा वो प्लूरल के लिए यूज होगा। तो चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और अगला क्वेश्चन है हमारा डैट आर आवर्स. तो डैट आर आवर्स, तो यहाँ पे हम हमारे पास एक ब्लैंक स्पेस है और हमको बढ़ भरना है। तो डैट क्या होता है, डैट जो है हमारा वो सिंगुलर होता है। तो जो भी सब्जेक्ट, देखिए मैं आपको बता दूं, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब यूज होता है और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब यूज होता है। अब देखिए डैट जो है, डैट वाज आवर, तो डैट के साथ क्या यूज होगा, सिंगुलर यूज होगा। तो ये बुक्स जो है हमारा वो प्लूरल है, मीन्स ये नहीं होगा। डॉग्स भी हमारा प्लूरल है तो ये भी नहीं होगा। हाउसेस भी हमारा प्लूरल है तो ये भी नहीं होगा। लेकिन ये जो है हमारा डी ओ हाउस है, यानी कि ये जो है हमारा वो सिंगुलर है। सिंगुलर मैं आपको बताया था कि डैट जो है वो कोई भी चीज़ अगर थोड़ा दूर पे है उसके लिए यूज होता है, लेकिन सिंगुलर ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है। तो ये जो हाउस जो है हमारा वो सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ क्या यूज होगा, डैट भी जो है हमारा वो सिंगुलर है, तो हम इसमें ये यूज करेंगे। अब देखिए these toys are, these toys are, अब यहाँ पे हमको क्या करना है, these toys are possessive pronoun है, पोजेसिव प्रोनाउन हमको भरना है। These toys are माई नहीं होगा, me these toys are me नहीं होगा, अस नहीं होगा। ये माइन जो है हमारा वो क्या करता है, ये हमारा पोजेशन शो करता है। पोजेशन मीन्स अधिकार शो कर रहा है, अधिकार ये जो है हमारा वो शो करता है, इसीलिए ये जो है हमारा वो माइन यूज होगा। अब चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा दिस ओल्ड पेन इज. अब दिस ओल्ड पेन इज, यहाँ पे भी हमको क्या करना है, This old pen is, अब यहाँ पे भी हमको क्या करना है, हमको पोजेसिव Pronoun यूज करना है, पोजेसिव Pronoun हमको यूज करना है। अब देखिए this old pen is yours, my, ours और देयर्स। तो हमको इसमें से कौन सा पोजेसिव Pronoun है जो हम यूज करते हैं, कर सकते हैं। तो ये हमारा क्या होगा, this old pen is yours. ये जो योर्स देख रहे हैं ये क्या है, ये हमारा पोजेसिव Pronoun है। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इसकी, इसी को हम यूज करेंगे। अब यहाँ पे देखिए I saw dash in the mirror. अब यहाँ पे क्या करना है, देखिए our self, him self, my self और your self. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, हो रहा है, ये जो है हमारा वो Reflexive Pronoun के तरह आ रहा है। तो आई का Reflexive Pronoun क्या होता है, आई का जो हम हमारा Reflexive Pronoun होता है, आई का होता है हमारा माई सेल्फ। मैं आपको पढ़ाया हूँ, आप थोड़ा सा वीडियो पीछे करके भी देख सकते हैं। तो ये क्या हो गया, आई का हमारा Reflexive Pronoun क्या होता है, माई सेल्फ होता है। तो हम क्या करेंगे, माई सेल्फ में टिक कर देंगे। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे है हमारा they dash should take care the car. Means यहाँ पे हमको क्या भरना है, यहाँ पे भी हमको Reflexive Pronoun भरना है। तो दे का रिफ्लेक्सिव, दे का Reflexive Pronoun क्या होता है, देमसेल्फ होता है, देमसेल्फ्स होता है, हिमसेल्फ होता है और आवर सेल्फ होता है। तो हम, तो हमको क्या करना है, हमको जो भी Reflexive Pronoun है उसको ढूंढना है। तो दे का Reflexive Pronoun क्या होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि दे का Reflexive Pronoun, दे का Reflexive Pronoun क्या होता है, दे का Reflexive Pronoun होता है हमारा देमसेल्फ्स। तो हम क्या करेंगे, देमसेल्फ्स में टिक मार देंगे। अब अगला क्वेश्चन है हमारा you and he will help dash, या, यानी कि हमें यहाँ पे भी क्या करना है, हमको भी Reflexive Pronoun भरना है। Reflexive Pronoun क्या होगा, तो you and he will help. तो यू का Reflexive Pronoun क्या होता है, योर सेल्फ। तो हम क्या करेंगे, योर सेल्फ में हम टिक मार देंगे। तो यहाँ पे यू जो Chapter है वो Pronoun का पार्ट वन खत्म हो चुका है। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में आपको बेल आइकन दिख रहा होगा उसको भी दबा दीजिए, क्योंकि मैं जब क्योंकि मैं Sainik School से संबंधित जो भी वीडियो होते हैं हर एक सब्जेक्ट का वीडियो हमारे चैनल पे मिल जाएगा। धन्यवाद।